तो विल्कम बैक माई यूटूब चैनल भीमा चित्रा आप सभी का स्वागत है दोस्तों उमीद करता हूँ कि स्वास्त और बहतर होंगे तो आज किस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं एक नई भरती की चोंकि बहुत बड़ी भरती है आप लुगों के लिए बिल्कुल गुड नीज है तो योगी ची का आदेश है अगर आप बेरोजगार है तो बिल्कुल ये वीडियो आप के लिए है तो चलिए ज़्या अगर आप बेरोजगार हैं तो यह वीडियो बिल्कुल आपके लिए है तो वीडियो को इंड तक देखना और पूरी बात हैं समझना कि क्या प्रोसेज है कौन से लोग आवेदन कर सकते हैं कितनी सैलरी होगी सब कुछ बात करने वाले हैं इसी वीडियो में तो यहां पर आप प्लाई पूरी वीडियो दिखाते हैं पूरी बाते आपको बताते हैं आईडियाई पास इवाओ के लिए नौकरी की तलास में भटक रहे अगर आप भटक रहे हो आईडियाई की हो आप तो बिल्कुल यहां पर आप देख सकते हैं रोजगार मेला लगाया जाएगा क्या रोजगार मेरा लगाया जाएगा और इस बेरोजगारी के दंस के जेल रहे जो ITI इवा पास है वो 25 सितंबर तक यानि कि 25 सितंबर तक बंपर भरती है जो है अली गंज राज की अध्योगिक प्रसिचर संस्थान में ये मेरा लगने वाला है और आपको बता दें यहाँ पर प सेलरी आप पर प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों कितनी 18,000 रुपए सेलरी तो बिल्कूल आपको करना क्या होगा यहाँ पर मैं बता दू मास्क लगा कर आना होगा बिना मास्क के परिसर में परवेश नहीं है प्रधाना चारे आरेयन त्रिफाटी ने बताया कि सरकार की मंसा ह कि सापेच अधिक से अधिक इवाओं को जो है रोजगार देने का नड़ह लिया जाये और इस मेले का चो आयोजण किया गया है बीते दिनों में लगे मेले में करीब 15,000 इवाओं को नौकरी दी गई है कंपनी के नियम और सर्तों के अनरूप इवाओं को नौकरी मिलेगी भरती के लिए पांच कमपनियां आ रहे हैं जिसमें आपको 18,000 रुपए की सेलरी परतिमाह देने की प्राउधान है और यहां पर जो आपरेटर और मसीन एंजियों के तहत काम करेंगे वो यहां पर पदों की संक्या आपरेटरों को 1150 पदों पर भरती होनी है तो बिलकुल अ आप उस छेत्र के हैं तो बिलकुल आपके लिए बहुत बड़ी जो है यह समझ यह आफर है ऐसा कह सकते हैं लिखित परिच्छा और साच्छात कार के आधार पर चैन होगा संयुक्त निदेशक प्योसाइक सिच्छा SSC तिवारी ने बताया कि तकनिकी प्रसिच्छा इसके बाद दूसरा फेविच चलेगा और दूसरी सुची में त्यार हो जाएगी प्लिस्मेंट प्रभारे एम एक खान ने बताया कि आवेदन पत्र और दस्तवेच के साथ है सीधे मेले में आना है आपको पहले आवेदन की जरूरी नहीं है आवेदन का कोई जरूरत नही यहाँ पर साफ कह दिया गया है आप अपने डाकॉमेंट ले लिजिए जो आपकी योगता है जैसे आपने आईटिया ही किया है जो भी और आपको पहुंचना है कहाँ पर पहुंचना है मैं आपको फिट से दिखा दे रहा हूँ दोस्तों एक बार वीडियो में यहाँ पर राजगी और द्योगिक प्रसेचर संस्थान यहाँ पर आपको जाना है तो अगर आप इस छेत्र से हैं तो जरूर चाहें और आपको नवकरिया राम से मिल जागी दोस्तों तो इन्फार्मेशन कैसे लगी बताना और अगर कुछ आप जानकारी चाहते हो तो वीडियो पर क सब्सक्राइब ज़रू करें तो मिलते हैं आप से थेक्वी फोर एवर्यवन वाचिंग दिस वीडियो शपूर्ट माई चैनल और सब्सक्राइब नाओ